आज हम लोग यहाँ पे सभी लोग जो बैठे हैं और मुफ्ती जसीम साहब की अध्यक्षता में ये मीटिंग हो पाई और इसमें ये तय हो पाया कि हमारे लोग जो संगठन बना है, ये सीमांचल सेना के नाम से ये संगठन तय हो पाया, जिसमें हम लोग 20 तारीख को 20 एक 2020 को एक जिला मुख्यालय में NPR, सीए और एनआरसी को लेकर हस्ताक्षर अभियान के साथ साथ हस्ताक्षर अभियान के साथ साथ हम लोग एक विशाल विरोध प्रदर्शन करेंगे, जिसमें हम लोग कम से कम वन मिलियन लोगों को जमा करेंगे जिला मुख्यालय में और वहाँ से हम लोग का ये मुहिम स्टार्ट होगा।
जी।
इसके अलावे ये हम लोगों की जो कमेटी है, हमेशा सीमांचल के लोगों के साथ कभी भी किसी तरह की परेशानी है, चाहे वो न्याय के मामले में हो, चाहे शिक्षा के मामले में हो, सीमांचल सेना का जो निर्माण की, यही इसका असल में मकसद है।
तो सबसे पहले कि हम लोग इस मीटिंग का मकसद, एक तो एनआरसी सीए के ख़िलाफ़ जितना प्रोटेस्ट हर जगह हो ही रहा है और होना भी चाहिए, ज़रूरी भी है। तो इस मीटिंग का सबसे मेन अहम मुद्दा ये था कि सभी लोग जो अलग अलग छोटे छोटे खेमे में छोटे छोटे गांव में, पंचायतों में जो कर रहे हैं प्रोटेस्ट, वो एक जगह एकजुट होकर के एक विशाल रूप में दिखा जाए, क्योंकि आज़ादी के वक्त भी हर लोग शुरू से ही प्रोटेस्ट कर रहे थे, लोग अंग्रेज़ के खिलाफ लड़ रहे थे, लेकिन गांधी जी के आने से क्या हुआ कि हर लोग एक साथ आए गांधी जी के साथ और सब कोई मिल करके तब हम लोग अंग्रेज़ से जीत पाए थे। ये आज की देश की जो हालात है यही है और इसलिए हम लोग अपने ज़िले को कम से कम एकजुट पहले कर लें, उसके इसी की एक शुरुआत के लिए मीटिंग रखा गया, जहाँ पे हम लोग हम लोग सभी लोग मिल करके एक संगठन बनाए हैं जिनका नाम हम लोग सबकी सभी ने मिलकर रखा सीमांचल सेना। तो इस सीमांचल सेना के बैनर तले हम लोग 20 तारीख को एक प्रोटेस्ट रखेंगे जिला में, जो बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होने का हम लोग उम्मीद रखते हैं। और
शहरोज़ साहब, एक बारीक सी चीज़ समझनी है, इससे पहले भी सर्वदलीय कई मीटिंगें हुई, बैठकें हुई हैं और उन मीटिंगों में कहीं ना कहीं सियासत दिखने को मिली है, क्योंकि कुछ लोग जो मौजूदा सरकार है उनके ख़िलाफ़ बोले हैं तो उनके जो समर्थक हैं वो जो है विरोध में आ गए हैं।
जी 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 जी
तो क्या ऐसी चीज़ें आपके यहाँ भी नज़र आएंगी या इन चीज़ों को आप लोग सख्ती से ख़त्म करेंगे?
जी जी, हम लोग का इसमें बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा और जो प्रीवियस में जो हुआ भी है वो हल्का फुल्का में हुआ है, बहुत माइनर मैटर है और जहाँ लाखों लोग आकर के इकट्ठा होंगे तो हल्का फुल्का ये होना लाजमी है, कोई बहुत बड़ी इशू नहीं है ये, ठीक है। और दूसरी बात, हम लोग इस बार जो हम लोग ये नया स्टार्ट कर रहे हैं तो हमारे साथ बहुत अच्छे अच्छे लोग जुड़े हैं और जितने भी लोग आए हैं सभी ज़िम्मेदार लोग हैं और मैं उनसे उम्मीद करता हूँ, चाहे वो आ, आ, मास्टर मुजाहिद साहब हो, मैं किसी का पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूँ, हमारे समाज के ज़िम्मेदार लोग हैं, चाहे वो सरवर भाई हैं, आ, आ, जो हमारे जनता के फौजी साहब हैं और IzharAsfi साहब हैं, सभी लोग जो आए हैं बहुत ज़िम्मेदार लोग हैं। इन, इनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि ये लोग अपना टाइम, और मुफ्ती जसीम साहब भी आए तो इनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि ये लोग अपना टाइम निकाल करके यहाँ आएँ। और हमारे युवाओं का जो ये संगठन है, हम लोग जो युवा सब मिल करके ये संगठन अभी बनाए हैं, इनका सहयोग करने का बहुत आश्वासन दिए हैं हम लोगों को। तो हम लोग का ये संगठन का अभी फ़िलहाल का जो सबसे पहला टारगेट है वो एनआरसी और सीए के अलावा सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी हम लोग रख देंगे एनआरपी में, क्यों NPR में। NPR इसलिए दे रहे हैं क्योंकि ये लागू हो चुका है और राज्य सरकार ने कह दिया है कि ये आपका पंद्रह मई से स्टार्ट हो जाना है, ठीक है। तो हम लोग NPR में हम लोग सबसे पहले हम लोग एक रिट फाइल करेंगे जिसको में हम लोग सरकार से मांग करेंगे कि इसको आप केरल के तर्ज पर आप इसको ख़त्म करें, यहाँ पे लागू होने ना दें। अगर बाय the way अगर हम लोग एक ऑप्शन लेके चल रहे हैं, अगर होता भी है तो कम से कम वो जो पुराना जो तरीका था, जो छः कलम छः कलम आपने बढ़ाया है, इसको हटाकर तब आप NPR करें। और, और तीसरा रहेगा कि हम लोग जो अपना डिटेल, जो भी हमारे लोग जो डिटेल देंगे, हमारे पास एक रिसीविंग एक आना चाहिए ताकि हमारे पास प्रूफ रहे कि हमने जो डिटेल दिया है, जो नाम दिया है, जो एड्रेस दिया है, जो डेट ऑफ बर्थ दिया है, जो फादर नेम दिए दिया है, जो मदर नेम दिया है, या जो भी डिटेल दिया है उसका मेरे पास एक प्रूफ है, ताकि जो मैंने डिटेल दिया अगर बाय द वे एंट्री में डाटा ऑपरेटर या पदाधिकारी की वजह से अगर ये गलत हो, होता है तो ये बात मेरे पास सबूत रहे ताकि मैं अगला उसके उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकूं।